नमस्कार दोस्तों, PCS Pathshala में आप सभी का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज LT ग्रेड का दूसरा दिन है, LT ग्रेड धरने का दूसरा दिन है। आप लोग जानते हैं उनहत्तर हज़ार teacher bharti के लिए धरना प्रदर्शन हो रहा था। धरना प्रदर्शन सरकार की आश्वासन मिलने के बाद, अधिकारियों की आश्वासन मिलने के बाद, बेसिक शिक्षा मंत्री के आश्वासन मिलने के बाद धरना प्रदर्शन खत्म हो गया था उनहत्तर हज़ार teacher bharti का। और फिर कहा गया कि एडवोकेट जनरल अगर तारीख पड़ती है, तारीख की सुनवाई होती है तो एडवोकेट जनरल आएँगे। लेकिन यहाँ LT ग्रेड का धरना जो कल भी हुआ था, आज भी हो रहा है। आज दूसरा दिन है LT ग्रेड धरने का। और आप लोग जानते हैं कि यह परीक्षा जो है दो साल हो चुके, दो साल लगभग होने वाले हैं LT ग्रेड का परीक्षा हुआ है और अभी तक रिजल्ट नहीं आया। ये कितनी बड़ी सिस्टम की लापरवाही है कि दो दो साल बीत जाते हैं कि सरकार उसका रिजल्ट घोषित नहीं करती है। और रिजल्ट अब तक तो नियुक्ति पा जाना चाहिए, एक डेढ़ साल की वर्किंग हो जाना चाहिए जो भी टीचर हैं, लेकिन उसके बावजूद दो साल हो चुके परीक्षा होने को और अभी तक LT ग्रेड का रिजल्ट तक नहीं आया। यह सरकार की लापरवाही, उत्तर प्रदेश सरकार की लापरवाही है, बिल्कुल बहुत बड़ी लापरवाही है सरकार की। अभी जो छत्तीस हज़ार पद निकलने वाले हैं उसका भी टाइम टेबल देखा जाए तो हालाँकि सरकार, हम लोग जानते हैं कि उत्तर प्रदेश में जो भी परीक्षा होता है उसमें दो से ढाई तीन साल तक लग जाते हैं। सामान्य सी परीक्षा पर भी दो साल, ढाई साल, तीन साल बिना कोर्ट में जाए या हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के चक्कर काटे कोई भर्ती नहीं होने वाली है। दो साल तीन साल लगभग यह बना ही रहता है टाइम। और इस बार जब छत्तीस हज़ार जो पद निकलने वाले हैं तो उसमें तो दे दिया है कि 2022 तक आपको नियुक्ति मिलेगी, 2021 के लास्ट में। ऐसी भीषण प्रक्रिया है इन लोगों की, लगभग दो दो साल बीत जाते हैं। तो हालाँकि हम सब लोग तो, हम लोग तो जानते ही हैं कि उत्तर प्रदेश में हाल यही होता है कि दो दो ढाई ढाई तीन तीन साल लग जाते हैं कि कोई परीक्षा अगर होती, आज होते हो रही है तो उस बंदे को जब जॉब मिलेगा तो दो साल बाद ही मिलेगा, इसके पहले नहीं मिलने वाला है। तो हालाँकि जो अब नए पोस्ट निकलने वाले हैं तो उनकी टाइम टेबल बता दिया जा रहा है, पहले से बता दिया जा रहा है कि आप लोग दो साल इंतजार करना पड़ेगा। तो हालाँकि गवर्नमेंट जो उसकी गवर्नमेंट की जो नीयत है वो पहले से स्पष्ट कर दे रही है। छोड़िए, जाने दीजिए। यहाँ हम LT ग्रेड धरने के दूसरे दिन की बात करेंगे। LT ग्रेड में जो धरना हो रहा है आज यह दूसरा दिन है। और आयोग पर, आयोग पर एक लीडर हैं विक्की खान। आयोग पर जो भी LT ग्रेड धरने प्रदर्शन के जो लीडर हैं विक्की खान, यह आयोग पर बुद्धि शुद्धि यज्ञ कर रहे हैं सरकार की बुद्धि लाने के लिए कि सरकार को बुद्धि हो जाए और LT ग्रेड का रिजल्ट घोषित करे और तत्काल नियुक्ति दे, क्योंकि अब इसमें मानसिक तनाव से लाखों छात्र इसे मानसिक तनाव झेल रहे हैं। लगभग डेढ़ से दो साल की वह प्रक्रिया हो गई, LT ग्रेड का रिजल्ट अब तक नहीं आया। तो यह प्रक्रिया हो रही है, आयोग पर भीषण धरना प्रदर्शन हो रहा है और विक्की खान के नेतृत्व में बुद्धि शुद्धि यज्ञ किया जा रहा है ताकि सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार को बुद्धि आए, अक्ल आए और यह जो रिजल्ट है घोषित करे और युवाओं को नौकरी दे। तो यह LT ग्रेड धरने के का दूसरा दिन था। ठीक है दोस्तों, LT ग्रेड से संबंधित अगर अन्य कोई जानकारी मिलती है तो वो जानकारी हम आप लोग को देंगे, क्योंकि उनहत्तर हज़ार teacher bharti के बारे में जब मैं जानकारी दे रहा था तो कुछ लोग बोल रहे थे कि LT ग्रेड के बारे में भी बताएं सर, LT ग्रेड के बारे में बिल्कुल बताएं। तो देखिए दोस्तों कि LT ग्रेड के बारे में मैं बताता रहूँगा, आप सभी लोग को जो भी जानकारी होगी देता रहूँगा। आप इस वीडियो को लाइक करिएगा और इसे शेयर करिएगा, बिल्कुल शेयर करिएगा अगर आप जानते हैं, चाहते हैं कि LT ग्रेड के बारे में भी बताता रहूँ और, और जो भी वैकेंसियाँ फंसी हुई हैं अगर उसकी उसका कोई भी न्यूज़ है, अगर वो आपको जानकारी मिलती रहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए और कम से कम एक या दो व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप पर आप इसे शेयर कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद आप सभी लोग को।